नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में जियां दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सबसे लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अप्डेट्स के रूप में इस अउसर पर प्रदानमंतरी मोधी ने कहा कि भारत जितना प्राचीन है उतनी ही प्राचीन एग्रिकल्चर और फूड को लेकर अमारी मानेता है हमारे अनुभव हैं यह कॉनफरेंस नई दिल्ली के राच्टे कृषी विज्ञान केंदर परिशर में हो रही है दरसल दोस्तो यह कॉनफरेंस दुनिया बर में खेती और उससे जुड़ी समश्याओं और उसके समादान खोजने के लिए हर तीन साल में आयुजित की जाती है भारत में इसका आयुजन 65 साल के बाद किया जारा है यहां इसका आयुजन 2-7 अगस्त तक चलेगा चली दोस्तो जान लेते हैं अगली खबार दरसल 21 जुलाई को अमित शाहा ने पूने में ठाकरिको औरंगजेव फैन कलब का लीडर कहा था उद्दव इसी तंज का जवाब दे रहे हैं चले दोस्तो जान लेते हैं आगली खबार चंडिगड कोट में फाइरिंग पंजाब के पूर्व AIG ने दामाद को गोलियों से भूना जिन दुस्तो चंडिगड कोट कॉंपलेक्श में फाइरिंग की घटना सामने आई है दरसल दो पक्ष एक मेरिज डिस्टिब्यूट के सिलसले में फैमली कोट में आये थे इस दोरान पंजाब पुलिस के पूर्व AIG मलविंदर सिंग सिद्दू ने अपने दामाद पर गोलियां चला दी जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई मरने वाला दामाद क्रिशी विभाग में IRS था दोनों पक्षों के बीच बाच्चित चल रही थी तभी आरोपी ने बात्रूम जाने की बात कही इस पर उसके दामाद ने कहा कि मैं रास्ता बताता हूँ दोनों कमरे से बाहर निकल गए इसी दोरान आरोपी ने अपनी बंदूग से पाच फायर किये जिन में से दो गोली युवक को लगी वहीं एक गोली अंदर कमरे के दरवाजे पर जा लगी दो फायर खाली चले गए गोली की आवास सुनते ही कोट में हड़कम मच गया चले दोस्तो जान लेते हैं अगली खबार वायनाट लेंड्सलाइड चार दिन बाद बचाये गई चार आदिवासी बच्चे रेस्क्यू टीम ने हतेली में भर कर पानी पिलाया शरीर से बांध कर पहार से नीचे उतारा जेपूर में जलका पूर्व मुख्य मंत्री वसुंदरा राजे का दर्द जेपूर में एक कारेक्रम के दर्द जलक उठा उन्होंने कहा कि राजनिती में हर वक्त एक जैसा नहीं होता है। रहते हैं और हर वक्ति को इसमें उतार चड़ाओ से गुजरना पड़ता है। चलिए जान लेते हैं अगली खबार। भीवंडी कोट में राहूल गांदी से जुड़े केस की सुनवाई। साल 2014 से चल रहा है मामला राहूल गांदी ने महत्मा गांदी की हत्या को आरेसेस से जोडा था। जियां दोस्तों महराष्ट के ठाने जिला कोट में शनीवार को राहूल गांदी के खिलाफ दायर मानहानी मुकद में की सुनवाई हुई। इसके आदार पर मानमानी का मामला दायर किया गया था। करते हैं और कहते हैं कि हम सेटलमेंट नहीं करेंगे बलकि हम आपको बहतर रिजल्ट देंगे। चंद चूर्ण ने कहा कि जब बियार अंबेडकर जिसे दिगजों ने सविधान बनाया था तो उन्होंने इसे एक मिशन के साथ बनाया था। चलिए दोस्तो जान लेते हैं आगली खबार। चलिए दोस्तो जान लेते हैं आगली खबार। मुसल्मान लव जिहाद करते हैं इसाई धर्म परिवर्तन दौरका के संकराचारे स्वामी सदानंद सरस्वती बोले हर राज को यूपी जैसा कानून लाना चाहिए। जान दोस्तो जगद गुरू आदी संकराचारे जी ने भारत में चार मठो की स्तापना की इन में से एक शार्दा मठ गुजरात के दौरका में हैं। दौरका मठ के संकराचारे स्वामी सदानंद सरस्वती जी हमदाबाद के शिवानंद आश्रम में चातुर मास बिताने आये हैं। यूपी में लवजियात के बिल पास हुआ इस बारे में उनसे सवाल पूचे गए। इस पर उन्होंने कहा कि यह बिलकुल सही फैसला है। राजय के मुखे मंत्री को लवजियात के कानून का पालन कराना चाहिए। इसाई धर्म परिवर्तन करवा रहे हैं। चलिए जान लेते हैं अगली खबार। वाइनाड लेंड स्लाइड में 143 शव टुकडों में मिले मरने वालों का आकड़ा अब 361 पहुचा, डेड़ बोडी ढूंडने सेना के डीप सर्च रडार मंगाए गए जयन दोस्तो केरल के वाइनाड में 29-30 जुलाई की राद भारी बारिश के बाद हुई लेंड स्लाइन में मरने वालों की संक्या अब 361 पहुच गई है, इन सबी शवों का पोस्ट माटम हो चुका है, इन में 218 शवों की पहचान भी हो चुकी है 143 लोगों के शरीर के सिर्फ टुक्रे बरामद हुए हैं, सेना ने 1 अगस्त को मुंड गई चूरमाला, अंटामाला और नूल मुंजा गाउं में रेस्क्यू ओप्रेशन खत्म होने की जानगारी दी थी, अब सिर्फ मलबे में दबे शवों को ढूडने का काम चल रहा है, क जिया दुस्तों, अमेरकी चुनाव में डोनाल टरम के खिलाफ डेमोकरिटिक पार्टी से भारतिये मूल की कमला हैरिस राष्टपती उम्मीदवार होगी, पार्टी में 1 अगस्त से शुरू हुई ओनलाइन वोटिंग में 28 गंटे बाद ही उन्हें 2350 से जादा डेलिगेट का समर्थन मिल गया, इसी के साथ उन्होंने बहुमत का आकड़ा भी पार कर लिया, दरसल दुस्तों 6 अगस्त को वोटिंग खत्म होने के बाद ही उनके अधिकारिक तोर पर राष्टपती उम्मीदवार बनने की घोशना की जाएगी, न्युयाक टाइम्स के मुताबित कमल अमेरिका के राष्टपदी पद के लिए चुनाव लड़ने वाली पहली अश्वेत महीला होगी, चलिए जान लेते हैं इसके बाद अगली खबार, जम्मू में आतंकवादियों के मददगार 6 सरकारी करमचारी हुए बरखास्त, इनमें 5 पुलिस कर्मी और एक टीचर शाम सबी ड्रग के व्यापार और टेरर फंडिंग कर रहे थे, LG मनोसीना के नेतरतूवाले प्रसासन ने इन करमचारीों को बरखास्त करने के लिए भारत के सविदान के अनुच्छे 311C का इस्तेमाल किया, LG ने कहा कि यह सभी पाकिस्तान की ISI और उससे जुड़े अतंकवाद संगटनों के नार्को टेरर नेटवर्क का हिस्सात है, चली दोस्तो जान लेते हैं अगली खबार, पैरिस ओलंपिक में मेडल की हैट्रिक से चुकी मनु भाकर, इस बार एक पायदान से रह गया पदक, जिया दोस्तो मनु भाकर पैरिस ओलंपिक 2024 में मेडल की हैट्रिक से पहले दो मेडल जीच चुकी, मनू भाकर इस बार वुमेन 25 मिटर पिस्टल इवेंट के लिए मेदान पर थी, मनू ने इवेंट के फाइनल में जगय बनाई थी, पहले दो ब्रोंज मेडल जीच चुकी, मनू से इस बार गोल्ड मेडल की उम्मीद की जा रही थी, आलंकी वहा आने से सिर्फ एक पाइदान दूर रही और चोथे नंबर के साथ उन्होंने अपने अभियान को फिनिश किया, चलिए जान लेते हैं अगली खबार, देश का मान सुन ट्रेकर हिमाचल में फिर बादल फटा, दो दिन में 8 मोते 47 हुए लाप था, MP 36 गड़ में आज भारी ब बादल फटने से 8 लोगों की मोत हो गई थी, 47 लोग लापता थे, NDRF, SDRF, पुलिस और ओमगार्ड के जवान लापता लोगों की तलाश में जूटे हुए हैं, ड्रोन का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, वहीं दोस्तों इमाचल प्रदेश में एक के बाद एक दो घटनाए कुलू, मंडी और शिमला में घटित हुई, इनमें 47 लोग लापता हो गए, 36 केवल शिमला के हैं, 16 एकी परिवार के हैं, अब तक 8 लोगों की मोत हो चुकी और फसे हुए, 11 लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया, वहीं दोस्तों बात करें एकले 24 घंटे के दोरान मद् प्रदेश में भयंकर बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है, चलिए जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, जहां जहां जीती सपा, वहां बहु बेटियों के साथ हुआ बुरा बरताओ, अमित मालवे का दावा, अखिलेश यादों पर कही यह बात, जिया और उसके सैयोगी ने सामुहिक दुषकर्म किया, वो नाबालिंग है, मोहिन उसके पिता नहीं दादा की उम्रका होगा, बेजेपी आईटी सेल के हेड ने आरोप लगाया कि चुकि पीडिता निशान समा से आती है, और वहत दरिंदा वोट पैंक से आता है, इसलिए जनित राजनिती के अलावा और किसी चीज की अपेक्शान नहीं की जा सकती, चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बाड़ी खबार, मनिपुर के जरीबाम में शान्ती समझोते के अगले दिन ही हुई हिंसा, उपद्रवियों ने फाइरिंग की घर फूका, में आग लगा दी, हालांकि वहाँ कोई रहता नहीं था, इससे एक बड़ी घटना होने से बच गई, चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बाड़ी खबार, लेकिन उससे पहले मेरी आप से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी दग्वा चांदी 2230 रुपे मेहंगी हुई, जियां दोस्तों इस अफते सोने चांदी के दाओं में तेजी देखने को मिली है, इंडियन बुलियन और जोलर सुर्शन की वेज़साइट के नुसार पिछले शनिवार यानिकि 27 जुलाई को सोना 68,131 रुपे पर था, जो अब 3 अगस् यानिक दोस्तों इस हफते इसकी कीमत में 2230 रुपे की बड़ोतरी हुई है, इस साल चांदी 29 मई को अपने ओल्टाइम हाई 94,280 रुपे पर पर पहुँच गई थी, चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बाड़ी खबार, शुभांसू इंटरनेशनल स्पे इस मिशन के लिए अपना प्राइम एस्ट्रोनेट चुन लिया है, ग्रुप कैप्टन शुभांसु शुखला इस मिशन के मुख्य अंतरिक्ष यात्री होंगे, इस रोने शुकरवार 2 अगस्त को बताया कि कैप्टन प्रशांत नायर को भी इस मिशन के लिए चुना गया है वे बेकप के तोर पर इसका हिस्सा होंगे, शुवांसु इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आई एसस कब जाएंगे, इसकी तारीक का एलान अभी नहीं हुआ है, हालांकि दोनों की इसी हफते में ट्रेनिंग शुडू हो जाएगी, चलि दोस्तों जान लते हैं अगली खबार यूपी में खाकी का रसूख हुआ खत्म, सांसत चंदरशेकर आजाद ने अयोध्या रेप केस पर सीम योगी को घेरा, जियानुस्त उत्तर प्रदेश का अयोध्या इस्तित भदरसा में हुए रेप कांड को लेकर प्रदेश में स्यासत तेज हो गई है, इस घटना को लेक हमला बोला, भीमार्मी चीफ चंद्शेकर आजाद ने यूपी में कानून विवस्ता पर सवाल उठाए, चलिए जान लेते हैं अंगली खबर, मुल्वी के बारे में बोल कर दिखाएं, डियम के मंतरी के भगवान राम पर दिये गए बयान को लेकर संत समाज हुआ नाराज जिया दोस्तो तो मिलाडू के मंतरी, S.S. शिवशंकर के भगवान राम पर दिये गए विवादित बयान पर संत समाज ने नाराजगी जाहिर की है, पाताल पूरी पीठा दिश्वर के अध्यक्ष, महंत बालकदास नेती की प्रतिकरिया दी, उन्होंने कहा कि इस मंतरी संत इस मंतरी को न इतियास का पता है और नहीं भुगोल का, इन लोगों को धार्मिक ज्यान भी नहीं है, ये लोग हर बयान अपनी राजनितिक रोठियां सेखने के मकसद से देते हैं, जो मुह में आता है बोल देते हैं, इन लोगों की मुर्खता अपने चरम पर पहुंच रहना भी उच्चित नहीं, ये लोग मंतरी बने बैटे हैं, लेकिन इन लोगों को राम जी के इतियास के बारे में कुछ नहीं पता। के मताबित इरान ने हानिये के सुरक्षा में चूक को देखते हुए ये गरिफतारियां की है, दरसल दोस्तो हानिये इरान के राश्पती मर्शूद पजक शियान के सपत गरांशमारों में शामिल होने के लिए पहुंचाता हुए जिस्ट गेस्ट हाउस में ठहरा था, उसक दोस्तों मोस्ट अविटिड फिल्म भूल भूल या थी की शिटंग पूरी हो गई है, इस बात की जानकारी फिल्म के लीड एक्टर कार्तिक आरेन ने वीडियो शेर करके दी, इस वीडियो के साथ केप्शन में आर्तिक ने लिखा इस दिवाली पर मिलते हैं, जी आं दोस् कप्तान सबसे ज़्यादा 6 लगाने वाले भारतिय वल्ले बास बने अशलंका ने लगा तार दो विकिट लेकर मेच टाय कराया सिराज ने निशंका का केच छोड़ा जिया दुस्तो भारतो श्रिलंका के बीच वंडे स्रीज का पहला मुकाबला टाय हो गया अब वंडे काने मेच को टाय कराने में कामयाबी यहां सिल्गी वहीं दोस्तो इस मेच में कई रिकोर्ड वी बने जिन में एक रिकोर्ड है बारतिय कप्तान रोई शर्मा के नाम जिया दोस्तो भारतिय कप्तान बतोर कप्तान ऐसे पहले भारतिय बन गए हैं जिन्होंने सबसे ज़्या वेंचर की अनौसमेंट की है इस चैरिटी वेंचर का नाम क्रिकेट फोरक कोज रखा गया है दोनों ने इस वेंचर की शरुवात विपला फांडेशन के लिए धंज उटाने के लिए किया है दरसल दोस्तों अतिया और राउल के साथ क्रिकेट जगत की कई मशूर लोग भी इ चलिए दोस्तों जान लेते हैं अंगली खबार अनौराक कशप ने की साथ सिनेमा की तारीफ बोले बोल्यूड रियल कहानियों की बजाए इस्टार पावर पर निर्भर करता है पैसे की बरबादी भी होती है जिया दोस्तों फिल्म मेकर एक्टर अनौराक कशप ने बोल्य कर रही है इंडियन एक्सप्रेक्स को दिये इंटर्व्यू में कशप ने कहा कि बोल्यूड में स्टार पावर पर जादा ध्यान दिया जाता है जबकि साउथ की फिल्म इंडस्टियसली कहानियों पर ध्यान देती है उन्होंने दहिंदू से बादचीत में फहाद हासिल की आवेशम की सरहाना की और कहा कि इस फिल्म के में कर्ष ने मुख्य भूमिकाओं में तीन इंफ्लूनस को कास्ट करने में कोई हिचके चाहट नहीं दिकाई बोल्यूड में एसी भूमिकाओं के लिए बड़े सितारे ही होते हैं जो केवल स्टार पावर पर ध्यान देते हैं चले दोस्तो जरान लेते हैं आगली खबार हिमाचल में बारिश का कहर प्रदेश की सरके इस जाम इंडियन मेटलोजी डिपार्टमेंट ने मोजम को लेकर दिया नया अपडेट जिया दोस्तो हिमाचल प्रदेश में पिछले चार दिन से लगातार बारिश हो रही है लगातार हो रही बारिश की वजह से प्रदेश में 190 से अधिक सलकों पर यातायात बादाइत हो गया बारी बारिश के कारण हिमाचल प्रदेश के अधिकांसे से प्रभावित हुए हैं अगले एक हफते तक हिमाचल प्रदेश में बारिश से रात मिलने के आसार नहीं है वहीं दोस्तो इस्तान ये मोसम विज्ञान विभाग ने हिमाचल प्रदेश में 7 अगस्त तक भारी बारिश को लेकर यलो अलट है जारी किया है इसके अलावा दोस्तो राजिया पात्कालन परिचालन केंदर के जरिए शनिवार को भारी बारिश के कारण अवग मन बादित होने के आँखड़े जारी किये गए अरोसी मार्ग मंडी में, 38 कुल्लू में, 35 चंबा में और 50 शिमला में हैं चलिए दोस्तो जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबार बिग बोस OTT 3 की विनर बनी सना मकबूल फिनाले में रेपर नेजी को हराया ट्रोफी और 25 लाख रुपे जीते जिया दोस्तो मोडल और एक्टरे सना मकबूल बिग बोस OTT 3 की विनर बन गई है शुकरवार 2 अगस्त को हुए ग्रेंड फिनाले में सना ने रेपर नेजी को हराया विनर के तोर पर सना को ट्रोफी और 25 लाख रुपे मिले हैं दोस्तो ट्रोफी जीतने के बाद सना इमोशनल हो गई और वहां मौशूद अपनी मा को गले से लगा लिया फिनेले में सेट पर सना को सपोर्ट करने के लिए उनकी बहन और कथित बॉइफ्रेंड श्रीकान बुरेडी भी मौशूद थे चलिए दोस्तो जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबार हर्याना में घर बनाने के लिए नई नियम लागू चार मंजिला बिल्डिंग बना लेने वालों को 60 दिन की महलत जिया दोस्तो हर्याना में कई मंजिला मकान बनाने का प्लान बना रहे लोगों को नई नियमों की जानकारी होना जरूरी है हाल ही में दोस्तो निर्मान स्विकृति प्रिक्रिया को सुचारू बनाने के लिए हरियाना डिस्टिक और टाउन प्लानिंग ने स्टल्ड प्लस चार मंजिला इमारतों के लिए एक नई मानक संचालन प्रिक्रिया जारी की है अधिकारियों के अनुसार एसोपी के अंतरगत संपत्ती मालिकों को हरियाना बिल्डिंग कोड विनियमों के तहत 60 दिन के भीतर अधी भोग प्रमान पत्र के लिए आविदन करना निवार्रे कर दिया गया है इसके अलावा जल्दी चार मंजिला इमारतों की मंजूरी प्रिक्रिया को सरल बनाने के लिए एक नया पोर्टल भी लॉंज किया जाएगा दरसल दोस्तो दोजुलाई को जारी किये गए नई नियमों और शर्तों के तहत स्टल्ट प्लस चार मंजिल निर्मान की अनुमती दी गई है दोस्तो बारी आती है आज के माइन क्यूज कूशन की जिया दोस्तो एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सर्प्राइस गिफ्ट हमारे यूटिब चैनल की ओर से तो दोस्तो आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है पाकिस्तान से अलग होकर बांगलादेश किस वर्ष में अलग देश बना था